it में एं आपको आपको चार्ट बताया था एक्टिव से पछरट में बदाने के रूस बतायते जुव एक चार्ट मैंने बनवाया था किसमें से आपको कुछ रूस कल मैंने बता दिये थे आप उसी के आगे पहले सीरियल नंबर, टैंसेज और एक्टिव आइस, पैसिव आइस तो छे तो कल मैंने बता दिया था, साथ मां आज आप डाल दीजिए कि जैसा कि कल जो बताया गया था, वो present indefinite, past indefinite और future indefinite दूसरा, present continuous, past continuous और future continuous, future continuous का बनता तो नहीं है लेकिन बनाया जासकता है, इसका भी फर्मूला आपको बता दिया गया है तो अब साथ मां आप ले ली है प्रे, प्रे, प्रेजंट, पर्फेक्ट, प्रेजंट, पर्फेक्ट, तो अगर, present perfect translate क्या लगता है subject लगता है has और have लगता है verb का hard form लगता है और object लगता है तो चाहे present का perfect हो चाहे past का हो और चाहे future का perfect हो सबके साथ verb के third form का ही प्रयू किया जाता है जिए इसका पैसे मिना जाएगा तो object का subject plus has have plus been plus verb का third form plus second object plus by plus subject का object ये फार्मूला आपका passive wise में बनता है तो ये 7 रूला आपके हो गए 8 में होगा past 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 perfect tense तो तो दूसरा क्या है पहला तो present perfect tense दूसरा क्या है past perfect tense इसमें क्या है कि subject लगता है subject के बाद चाहे subject plural हो चाहे similar हो सबके साथ head का प्रयोग किया जाता है verb के third form का प्रयोग किया जाता है और object का प्रयोग किया जाता है और जब इसका आप ऐसी वाइस बनाते हैं तो object का subject प्लस head प्लस bean प्लस वर्व का third form प्लस second object प्लस by और प्लस subject का object हो जाता है ये फार्मूला present का क्या है present perfect का subject has according to subject लगता है जिसमें से he similar number subject है तो has का यूज होगा और I will you the plural number subject है तो have का यूज होगा और perfect चाहे present का हो चाहे past का हो और चाहे future का हो सबके साथ बर्ग के third form का ही यूज किया जाता है दूसरा इसके आगे क्या है past perfect tense अब इसमें देखिए इसके एक्टिव आइस में अगर subject हो head हो बर्ग का third form हो प्लस object हो तो इसको क्या तकते हैं कि object का subject बना दिया जाता है इसके साथ head का यूज किया जाता है head सभी subject के साथ यूज किया जाता है और इसके बाद बीन बर्ग का third form second object बाई प्लस subject का object नाइन्थ आप का क्या है future perfect जैसा कि आपको बताया जा चुका है कि perfect में verb के third form का ही यूज किया जाता है इसमें subject प्लस विल सैल जैसा कि आपको पहले बताया भी जा चुका है कि आई और बी के साथ सैल बाकी सब के साथ बिल का यूज किया जाता है प्लस have और ये चुकी perfect है तो इसमें हमेशा verb के third form का यूज किया जाएगा प्लस object जब इसका passive बनाएंगे तो object का subject बना दिया जाता है इसके साथ बिल सैल में से किसी एक का यूज किया जाता है according to subject plus have plus been plus verb का third form plus second object plus by plus subject जैसा कि आपको पहले भी बता जातुका है कि ये चार्ट अगर आपके सामने चार्ट पहले यह आप उड़ा दिया गया है 7 हो गया 8 हो गया और 9 हो गया तो जैसा कि पहले भी आपको बता दिया गया है कि केवल 8 टेंसिस का active wise से passive wise में परिवर्तन किया जा सकता है चार्ट इंसिस का नहीं होता है लेकिन माइकल सौन के एकार्डेइंग ये प्राक्टिकल इंग्लिश यूजेज में आपका जो है बाकायद है दिया गया है आक्सपोर्ट अनिवरस्टी प्रेस में 458 नमबर पेज पे इन चारों का भी बनाया जा सकता है जबकि आधुनिक इंग्लिश में modern इंग्लिश में इसकी आउसकता नहीं है लेकिन फिर भी अगर जरूरत पड़े तो बनाया जा सकता ऐसा नहीं है कि नहीं बनेगा तो ये nine rules आपके हो गया प्रेजेंट परफेक्ट हो गया ये पास्ट परफेक्ट हो गया फ्यूचर परफेक्ट हो गया और जो नहीं बनते थे एक फ्यूचर कांटिनिवस है और तीन प्रेजेंट परफेक्ट कांटिनिवस Passt Perfect Cardinos and Future Perfect Cardinos तो जो यह तीन बच रहे हैं इनको हम आपको और जो बच रहा है उसको हम नेक्स्ट वीडियो में आपको बताएंगे रन्दबाद